हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Digital Tyari यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है Chetan Pareek. R S Aggarwal solve कर रहे हैं हिंदी वाला वर्जन। इसमें चैप्टर चल रहा है हमारा ratio proportion, जिसका पार्ट ए हम पहले कर रहे हैं, इसके बाद हम करेंगे पार्ट बी। पार्ट बी में सब्जेक्टिव सवाल आएंगे। फिलहाल पार्ट ए है जहां पर ऑब्जेक्टिव सवाल होते हैं। ऑल ओवर देखा जाए तो चौदह पार्ट चल रहा है अभी तक, तेरह पार्ट अब तक डाल चुके हैं चैनल के ऊपर, आप देखना सारे के सारे। फोर्टीन नंबर पार्ट है, क्या है इस पार्ट में? पहला सवाल तो ये रहा आपके सामने, इस सवाल को देखें और ट्राई करें। यह सवाल हमने पहले भी कर रखा है, इसी टाइप का सेम सवाल हो सकता है, यही सवाल हमने पहले किया हो प्रीवियस पार्ट्स के अंदर। बहुत सिंपल से सवाल है, क्या कह रहा है, एक सौ छब्बीस रुपये प्रति किलोग्राम, एक सौ पैंतीस रुपये प्रति किलोग्राम वाली चाय को एक तीसरी प्रकार की चाय के साथ एक अनुपात एक अनुपात दो के अनुपात में मिलाया गया है। यदि इस मिश्रण का मूल्य एक सौ तिरपन रुपये प्रति किलो है तो फिर तीसरे प्रकार के चाय का मूल्य क्या है, ये आपको ज्ञात करना है। ये सवाल एक्चुअल में एवरेज चैप्टर का है, यहाँ पर इसको डाल दिया क्योंकि यहाँ पर सिर्फ ये एक डेटा ratio के टर्म्स में आ रहा है, इसलिए बस इसको इस चैप्टर में डाल दिया, बाकी ये सवाल एवरेज चैप्टर का है। अब आप देखो कि एक अनुपात एक अनुपात दो के अनुपात में आपने इनको मिलाया है, तो मान लो एक किलो, एक किलो और दो किलो, इस क्वांटिटी में आपने इनको मिलाया है, तो एक सौ छब्बीस रुपये प्रति किलो के हिसाब से एक किलो का मूल्य कितना आएगा, एक सौ छब्बीस आएगा। एक सौ पैंतीस रुपये के हिसाब से एक किलो का मूल्य एक सौ पैंतीस आएगा। और तीसरे प्रकार की चाय की कीमत क्या है नहीं पता, तो मान लिया एक्स है, कितना लिया आपने तीसरे प्रकार की चाय, दो किलो लिया, तो यहाँ पे लिख लो दो। और आप इन सब की टोटल प्राइस में टोटल क्वांटिटी का डिवाइड लगा लो, एवरेज प्राइस जो है वो आपको मिल जाएगी। तो टोटल क्वांटिटी कितनी है, एक, एक और दो, कुल मिलाकर कितनी हो गई, चार हो गई, तो चार का लगा लो डिवाइड, ये आ गई एवरेज प्राइस जो कि किसके बराबर है, एक सौ तिरपन के बराबर है। इसको सॉल्व कर लो, एक्स मिल जाएगा और वही हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। तो ये चार जब इस तरफ गुणा में आएगा तो कितना होगा, देखो चार इंटू तीन बारह, यहाँ पर आ जाएगा वन, पाँच इंटू चार बीस और एक इक्कीस, यहाँ पर आ गया दो, चार और दो कितना हो गया छः, यानी छः सौ बारह। इसमें से इन दोनों को जोड़ के यहाँ पर घटा लो, तो छः और पाँच ग्यारह, यहाँ पर आएगा एक, तीन और तीन छः, एक और एक कितना हो गया दो, ये घटा लो, यहाँ पर आएगा एक, उसके बाद ग्यारह में से छः जाएगा तो आएगा पाँच, और पाँच में से दो चला जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा तीन। ये किसके बराबर है, टू एक्स के बराबर है। इसका मतलब x किसके बराबर होगा, three five one divided by two, कितना हो जाएगा one seven five point five zero. Clear, यानी ऑप्शन बी क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर। तो बहुत सिंपल सा सवाल है, हमने पहले कर रखा है, ये सेम सवाल आई हो और जहां तक मुझे याद है। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला सवाल। कुछ राशि ए बी सी डी के बीच में इस ratio में बांटी गई, यदि ए को सी से हजार रुपये अधिक मिले तो फिर बी का भाग कितना है। पाँच अनुपात दो अनुपात चार अनुपात तीन के अनुपात में इनको बांटा गया ए बी सी डी में। ए और सी का ratio आपको हजार रुपये दे रखा है, ए और सी का ratio देखो, ये एक यूनिट जो है ना वो एक्चुअल में किसके बराबर दे रखा है, हजार के बराबर दे रखा है। तो फिर आपको बी का भाग ज्ञात करना है, ये रहा बी का भाग, दो इंटू हजार कर लो, कितना हो गया दो हजार, ऑप्शन ए। क्लियर। मैं फास्टली इसलिए करा रहा हूँ क्योंकि ऐसे सवाल बहुत ही सिंपल से होते हैं और हमने शुरुआत के पार्ट्स में इनको कर रखे हैं इस टाइप के सवाल को।
एक सौ बयालीस नंबर सवाल है, देखो ऐसे सवाल हमने शुरू में कितने किए होंगे, फिर 140 के आसपास तो हम कर चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। यह है हमारा एक सौ तैंतालीस नंबर सवाल, कह रहा है कि एक संख्या का 40 परसेंट दूसरी संख्या के चार बटा सात के बराबर है, तो पहली दूसरी संख्या का अनुपात क्या है। पहली संख्या का 40 परसेंट यानी पहली संख्या इंटू चालीस बटा सौ कर लूँ और दूसरी संख्या का चार बटा सात कर लेते, सही है। यहाँ पर देखो जीरो से जीरो कट गया, चार से चार कट गया, ये दस जब उस तरफ चला जाएगा तो एक बटा दो कितना मिल गया, दस बटा सात मिल गया, दस बटा सात यानी ऑप्शन डी। क्लियर। आगे बढ़ते हैं जल्दी से, अगला सवाल देखो। यह सवाल टाइम एंड डिस्टेंस का सवाल है, टाइम डिस्टेंस स्पीड का, यहाँ पर डाल दिया इसको क्योंकि ratio है इसमें। एक कार तथा एक रेल की गति का अनुपात क्रमशः पंद्रह अनुपात बीस है। कार और रेल की गति का अनुपात आपको दे रखा है पंद्रह अनुपात बीस है। यदि रेल की गति कार की गति से 35 किलोमीटर प्रति घंटा अधिक है तो कार की गति कितनी है ये ज्ञात करो। कार और रेल क्या है पंद्रह अनुपात बाईस, डिफरेंस देखा जाए तो यूं कितना है सात, लेकिन एक्चुअल में कितना है पैंतीस है। एक्चुअल डिफरेंस कितना बता रहा है पैंतीस बता रहा है। सात यूनिट्स अगर पैंतीस के बराबर है तो फिर एक यूनिट किसके बराबर होगा, पाँच के बराबर होगा। तो अगर एक यूनिट पाँच के बराबर है तो फिर ये पंद्रह यूनिट किसके बराबर होगा, पंद्रह इंटू पाँच कर लो, कितना आएगा सेवेंटी फाइव आ जाएगा। सेवेंटी फाइव यानी ऑप्शन ए क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर होगा। क्लियर, सिंपल सवाल है। आगे बढ़ते हैं। ये सवाल देखो एल्जेब्रा का सवाल है, फिर से यहाँ पे डाल दिया, क्यों डाला, क्योंकि ratio की जरूरत पड़ रही है यहाँ पे। तो ratio Proportion देखा जाए तो ये चैप्टर कोई नया चैप्टर नहीं है, जैसा मैं हर वीडियो के अंदर एक ही चीज़ कह रहा हूँ, नया चैप्टर नहीं है, सारे सवाल आपको प्रीवियस चैप्टर्स के ही मिलेंगे। मतलब आपने अगर प्रीवियस चैप्टर्स ढंग से कर रखे हैं ना तो इस चैप्टर में ज़्यादा समस्या नहीं आएगी। अब देखो ये सवाल ये कह रहा है कि P प्लस क्यू का ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट को वन बाई फाइव लिख लो, is equal to P minus Q का फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट को वन बाई टू लिख लो। तो आपको P बट्टा Q फाइंड करना है। तो देखो P प्लस क्यू बट्टा P माइनस क्यू ये कितना होगा, ये P माइनस क्यू को मैंने इस तरफ भेज दिया, पाँच को उस तरफ भेज रहा हूँ तो ये पाँच बट्टा दो हो जाएगा। यहाँ पे आप लगा लो कंपेंडो डिमांडो यानी योगांतर अनुपात, ठीक है। ये हमने पहले भी अप्लाई कर रखा है। कैसे करते हैं, अंश में हर को जोड़ो और अंश की जगह लिखो, फिर अंश में से हर को घटाओ और हर की जगह लिखो। नहीं समझ में आया, वापस से समझना जो मैं आप लिख रहा हूँ। इन दोनों को जोड़ो, इन दोनों को जब आप जोड़ोगे तो Q से Q कट जाएगा, P और P कितना होगा टू पी हो गए। अब इसमें से इसको घटा लो और हर की जगह लिख लो। जब आप इसमें से इसको घटाओगे आप देखोगे P और P कट गए, Q और Q कितना हो गए टू क्यू हो गए, टू से टू भी कट गया। देखो सेम चीज आपको सामने भी लगानी है, आपको यूं नहीं है कि यहाँ पे लगा दिया और उस तरफ लगाया नहीं, तो सेम चीज आपको यहाँ पर भी अप्लाई करनी है। पाँच में एक बार दो को जोड़ो सात, पाँच में से एक बार दो को घटाओ तीन, सात बटा तीन हो गया ये हमारा P बटा क्यू, सात बटा तीन यानी ऑप्शन डी। क्लियर है, आई होप सही से समझ में आ रहा है आपको सारे सवाल और आप अच्छी तरीके से ट्राई भी कर रहे हैं। ये देखो अगला सवाल एक सौ छियालीस नंबर सवाल, ए बी सी का ratio दे रखा है और आपको ये ज्ञात करना है, कुछ नहीं करना है, वैल्यू रख लो आप तो बस।
ए बी सी की वैल्यू रख लो डायरेक्ट। ए और बी की वैल्यू कितनी है, दो बटा तीन, ये रख लो। बी और सी कितना है, तीन चार है, और सी और ए कितना है, चार बटा दो, चार बटा दो यानी कितना, दो। क्लियर। सबको बारह से गुणा करा लो, तीन और चार का एलसीएम कितना होता है, बारह होता है, सबको बारह से गुणा करा लो। ये आ गया इंटू बारह, ये आ गया देखो इंटू बारह, ये आ गया देखो इंटू बारह। Ratio है मतलब फ्रैक्शन है, इनको सिंपल करने के लिए हम एलसीएम से गुणा करते हैं, शुरुआत से ही करते आ रहे हैं। ये काट लो, चार बार में कट गया, चार इंटू दो आठ हो गया। ये देखो तीन बार में कट गया, तीन इंटू तीन नौ हो गया, और ये बारह इंटू दो चौबीस हो गया। तो आठ नौ चौबीस यानी ऑप्शन सी क्या हो गया हमारा करेक्ट आंसर। क्लियर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एक सौ सैंतालीस नंबर सवाल है। ये सवाल हमें कह रहा है कि 28 लीटर मिश्रण में पेट्रोल तथा तेल का अनुपात पाँच अनुपात दो है। 28 लीटर का मिश्रण है, उसमें तेल और पेट्रोल और तेल है, वो ratio आपको दे रखा है। इसमें कितना तेल और मिलाया जाए कि यह अनुपात दो अनुपात एक हो जाए। इसमें कितना तेल अपन और मिलाएं ताकि अनुपात दो अनुपात एक हो जाए। यह सवाल मिक्सचर एलिगेशन का सवाल है, ठीक है। यहाँ पे सारे के सारे कॉन्सेप्ट भी उस चैप्टर के काम आएंगे, इसलिए मैं आपको एक बार बता दूं कि वो चैप्टर आप पूरा पूरा जरूर देखना। हिंदी वाली R S Aggarwal एक बार पूरी देखना, उसके बाद इंग्लिश वाली R S Aggarwal भी पूरी देखना, क्योंकि इंग्लिश वाली R S Aggarwal में नंबर ऑफ क्वेश्चंस थोड़े ज़्यादा होते हैं, लेवल भी कंपैरेटिवली इंग्लिश वाले का थोड़ा अच्छा है। तो ये सारा करने के बाद इंग्लिश वाली R S Aggarwal भी पूरी पूरी जरूर कर लो, ताकि अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी आप। ये सवाल जैसा मैंने आपको बताया मिक्सचर एलिगेशन का है, तो यहाँ पर देखो दो चीज़ है, एक तो है पेट्रोल और एक है तेल, या फिर मैं लिख रहा हूँ ऑयल। पाँच अनुपात दो में है। ये कह रहा है कि आप इसके अंदर कितना तेल और मिलाओ। अब देखो यहाँ पर आप कर क्या रहे हो, तेल मिला रहे हो। तो आप अगर तेल मिला रहे हो तो आपने पेट्रोल को तो छेड़ा ही नहीं है। ये आप ये सेम कॉन्सेप्ट मैंने आपको मिक्सचर एलिगेशन में भी बताया है कि यहाँ पर अगर आप ऑयल मिला रहे हो तो आपने पेट्रोल को तो छेड़ा ही नहीं है, मतलब दूसरी जो पदार्थ है यहाँ पर उसको तो आपने छेड़ा ही नहीं है, मतलब वो तो सेम रहना चाहिए। लेकिन यहाँ पर आप देखोगे सेम है ही नहीं। ये यहाँ पर पाँच लिखा है, ये यहाँ पर दो लिखा है, सेम कहाँ है? तो सेम बनाओ, पाँच और दो दोनों सेम कहाँ पर होते हैं, दस पर होते हैं, तो दोनों को दस बना लो, इसको भी दस बना लो, इसको भी दस बना लो। ये पाँच से दस कैसे बना, डबल किया तो इसका डबल कर लो, कितना हो गया चार। और ये कैसे बना, पाँच गुणा किया तो इसका पाँच गुणा कर लो, ये कितना हो गया देखो पाँच हो गया। क्लियर है। अब यहाँ पर आगे देखना, ऑयल कितना था पहले चार था, अब कितना हो गया पाँच। आपने मिलाया कितना, एक यूनिट मिलाया, कितना मिलाया, एक यूनिट। कब मिलाया आपने एक यूनिट, जब ये कुल मिलाकर चौदह यूनिट्स का था मिश्रण, दस और चार कुल मिलाकर कितना था, चौदह यूनिट्स का था। लेकिन एक्चुअल में कुल मिलाकर चौदह थोड़ी था, एक्चुअल में तो कुल मिलाकर अट्ठाईस था। तो फोर्टीन को अगर आप अट्ठाईस कह रहे हो, मतलब एक यूनिट की वैल्यू दो है, तो फिर ये कितना होगा, दो लीटर होगा। यानी आपने ऑयल एक्स्ट्रा कितना मिलाया, तो दो लीटर मिलाया, दो लीटर, यानी ऑप्शन सी क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर होगा। आई बात समझ में? तो I hope अच्छी तरीके से सवाल समझ में आ गया। ऐसे सवाल हमने खूब सारे किए हैं इसी सीरीज के अंदर, ratio Proportion की सीरीज में भी किए हैं, इसके अलावा मिक्सचर एलिगेशन वाले चैप्टर में भी हमने किए हैं, ठीक है। तो जरूर देखना सारे सारे सवाल, एक एक सवाल देखना और ट्राई भी करना साथ साथ में, ताकि अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाए आप। अब आते हैं हमारे सवाल पे, अगले सवाल को।
देखें एक बार ट्राई करें। एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के तीन सौ अठहत्तर सिक्कों के मूल्यों का अनुपात इतना है। इनमें से पचास के सिक्कों की संख्या कितनी है ये आपको ज्ञात करना है। देखो सबसे पहले तो तेरह, ग्यारह और सात, ये क्या है? मूल्यों का अनुपात है। किसके मूल्यों का अनुपात है? एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के मूल्य। मतलब मूल्य का मतलब है कि एक एक रुपये मिलकर तेरह रुपये बना रहे हैं तो पचास पचास पैसे मिलकर ग्यारह रुपये बना रहे हैं और पच्चीस पच्चीस पैसे मिलकर सात रुपये बना रहे हैं। आई बात समझ में? ये एग्जैक्ट रुपीज तो नहीं है, लेकिन इन रुपीज में ratio दे रखा है, मतलब रुपीज का ratio आपको दे रखा है। तो अगर तेरह रुपए बन रहे हैं एक एक रुपए से तो सिक्के कितने होंगे? तेरह ही होंगे। अगर ग्यारह रुपए बन रहे हैं पचास पचास पैसे से तो फिर सिक्के कितने होंगे? बाईस, क्योंकि पचास पचास पैसे के बाईस सिक्के लोगे तभी तो ग्यारह रुपए बनेंगे। तो यहाँ पर सिक्के कितने होंगे? बाईस। उसके बाद सात रुपए बन रहे हैं, कैसे बन रहे हैं सात रुपए? पच्चीस पच्चीस पैसे के सिक्के से, तो फिर पच्चीस पैसे के सिक्के कितने होंगे? अट्ठाईस होंगे, क्योंकि अट्ठाईस सिक्के होंगे पच्चीस पैसे के, तभी तो वो सात रुपए बनेंगे कुल मिला के। तो ये कितना होगा? अट्ठाईस। मैंने क्या कर लिया कि जो अमाउंट का ratio था, यानी जो मूल्य का ratio था, मैंने उसको चेंज कर लिया और सिक्कों की संख्या का ratio मैंने निकाल दिया। ठीक है, सिक्कों की संख्या का ratio निकाल दिया। अब इस ratio को देखेंगे, इन दोनों को जोड़ लो, ये कितना हो रहा है? पचास पचास और ये तेरह कितने हो गए? तिरसठ हो गए। ये कुल मिलाकर सिक्के तिरसठ नहीं है, कुल मिलाकर कितना है? तीन सौ अठहत्तर है। कितना गुणा? छह गुणा। तो आपको बोला है पचास के सिक्के कितने एक्चुअल में, तो पचास के सिक्कों को छह से गुणा करा लो, छह इंटू दो बारह आएगा, यहाँ पर एक से गुणा कर लो, छह इंटू दो बारह और एक कितना हो गया? तेरह। तो एक सौ बत्तीस क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर ऑप्शन बी। आई बात समझ में? तो ये कॉइन्स वाले जो सवाल है ना, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि आप इंग्लिश वाले R S Aggarwal भी देखो, क्योंकि इंग्लिश वाले R S Aggarwal में कॉइन से रिलेटेड कम से कम छः सात सवाल आए हैं और थोड़े थोड़े से अलग अलग टाइप के सवाल थे। तो मतलब सारे के सारे सवाल जब वो करोगे ना तो आपके थोड़े से डाउट्स क्लियर हो जाएंगे कॉइन्स के सवालों से रिलेटेड। क्लियर? आगे बढ़ते हैं देखो अगले सवाल की ओर। फिलहाल यहाँ पर केवल सॉल्यूशन पार्ट चल रहा है, इसलिए मैं बेसिक्स नहीं करवा रहा हूँ उनके, सिर्फ डायरेक्ट सवालों पर आ रहा है। सवालों के साथ साथ जो थ्योरी जरूरत होती है उतनी मैं यहाँ पे आपको करवा दूँ। अब ये देखो यहाँ पे ये सवाल, ये भी सिक्कों का सवाल है। एक थैली में एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं, ठीक है। पचास पैसे के सिक्कों की संख्या पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या से दुगुनी है तथा एक रुपए के सिक्कों की संख्या की चौगुनी है। इन सिक्कों का कुल मूल्य अगर छप्पन रुपए है तो पचास पैसे के सिक्के कितने हैं ये आपको ज्ञात करना है। सबसे पहले देखो नंबर ऑफ कॉइन्स के ratio से बात, नंबर ऑफ कॉइन्स के ratio की बात हो रही है यहाँ पर, एक रुपए के, पचास पैसे के और पच्चीस पैसे के। क्या है इंफॉर्मेशन हमारे पास कि पचास के सिक्के पच्चीस पैसों का डबल है, पचास के सिक्के पच्चीस पैसों का डबल है ये रहा, और पचास के सिक्के एक रुपए के सिक्के का चार गुना है, मतलब ये एक है तो ये कितना है? चार है। इनको ratio को मर्ज कर लो, यहाँ पे चार आएगा, यहाँ पर एक रहेगा, ये दो से चार डबल किया तो इसका डबल कर लो। ये ratio मर्ज करना आना चाहिए आपको, ये अच्छे तरीके से क्लियर होना चाहिए क्योंकि शुरुआत से आप मेरे से कर रहे हो साथ साथ तैयारी। तो, तो ये नंबर ऑफ कॉइन्स का ratio आ गया आपके पास।
ठीक है, नंबर ऑफ कॉइन्स का ratio आ गया, मतलब एक रुपए का एक कॉइन है आपके पास, पचास पैसे के आपके पास चार कॉइन है और पच्चीस पैसे के आपके पास दो कॉइन है। ठीक है, तो अगर एक रुपया का एक कॉइन है तो फिर रुपया आपके पास एक है। अगर आपके पास पचास पैसे के चार कॉइन है, इसका मतलब रुपया आपके पास दो हुए। ऐसे ही होगा ना। मैं अब क्या कर रहा हूँ, ये जो कॉइन्स के नंबर्स का जो ratio है ना, उसको मैं इस बार प्राइस में चेंज कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास इस बार टोटल प्राइस गिवन है। पिछले सवाल में क्या था, पिछले सवाल में आपको देखो ये जो total number of coins given था, तो मैंने मूल्यों वाले ratio को चेंज कर दिया था नंबर ऑफ कॉइन्स में। इस बार मैं क्या कर रहा हूँ, नंबर ऑफ कॉइन्स वाले ratio को मैं मूल्य में चेंज कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे मूल्य गिवन है, तो जो चीज गिवन है उसके अकॉर्डिंग आपको चेंज करना पड़ेगा। ठीक है, अब देखो पच्चीस पैसे के अगर दो सिक्के हैं तो फिर आपके पास रुपए कितने हो गए, आधा रुपया होगा। पच्चीस पच्चीस यानी पचास पैसे, पचास पैसे का मतलब कितना, आधा रुपया। ये यहाँ पे लिख लो आधा रुपया। ये आ गया मूल्यों का अनुपात। ठीक है, तो इस मूल्यों के अनुपात को सबसे दो से गुणा कर दूं क्या मैं, ताकि ये फ्रैक्शन वाला दो हट जाए। ये आ जाएगा दो, इसको दो से करोगे तो ये चार, दो से करोगे तो ये एक, कुल मिलाकर ये कितना हो रहा है देखो सात हो रहा है, लेकिन एक्चुअल में कितना है ये छप्पन है। कितना गुणा, आठ गुणा। आपको पचास पैसों की बात करनी है तो इसको आठ से गुणा कर लो, आठ इंटू चार कितना हो गया, बत्तीस रुपये हो गया। कितना हो गया, बत्तीस रुपये। अब जल्दबाजी में बत्तीस को टिक नहीं लगाना है, अभी सवाल ध्यान से समझो। सवाल में बोला है पचास पैसे के सिक्के कितने हैं, तो हमें तो अभी सिर्फ इतना पता चला है कि पचास पचास के सिक्के मिलकर कितने रुपए बना रहे हैं। तो पचास पचास के सिक्के मिलकर कितने रुपए बना रहे हैं, बत्तीस रुपए। ये बत्तीस रुपए कब बनेंगे, जब आप चौंसठ सिक्के लोगे, पचास पचास के सिक्सटी फोर सिक्के लोगे तभी तो बत्तीस रुपए बनेंगे। तो फिर हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए सिक्सटी फोर। आई बात समझ, रटना बिल्कुल नहीं है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है, क्योंकि रुपीज का सवाल है, रुपीज के मामले में गड़बड़ करनी नहीं है किसी को भी। ठीक है, नॉर्मल सी बात है, रूटीन लाइफ का सवाल है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल एक सौ पचास नंबर सवाल देखो। यह है हमारे पास ए तथा बी के वेतन का अनुपात आठ अनुपात नौ है। ए और बी के वेतन का अनुपात कितना है, आठ अनुपात नौ है। यदि ए के वेतन में पचास प्रतिशत वृद्धि करो, बी के वेतन में पच्चीस प्रतिशत कमी करो, तो इनके वेतन का अनुपात इतना रह जाता है। तो ए का वेतन कितना है ये आपको ज्ञात करना है। देखो ए के वेतन में पचास परसेंट की वृद्धि कर रहे हो, बी के वेतन में पच्चीस परसेंट की कमी कर रहे हो, और वेतन का अनुपात है कितना, आठ अनुपात नौ है। देखो आठ सौ और नौ सौ लिख लूं मैं, आठ अनुपात नौ को मैं एक्चुअल वेतन कितना है वही मान लेता हूँ। उसके बाद आपने क्या किया, यहाँ पर आपने आठ सौ को तो पचास परसेंट बढ़ा दिया, यानी बारह सौ कर दिया। आठ सौ का पचास परसेंट चार सौ होगा ना, तो चार सौ जोड़ दिया आठ सौ में, कितना हो गया बारह सौ। और बी को क्या किया, पच्चीस परसेंट कम किया। नौ सौ का पच्चीस परसेंट कितना होगा, नौ सौ का पच्चीस परसेंट, तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, नौ सौ पच्चीस परसेंट को देखो ऐसे कर लो, एक बटा चार, यानी चार की चीज आप तीन कर रहे हो, यानी इंटू तीन बटा चार कर लो, ये हो गया।
अब आप देखो इस ratio को एक बार थोड़ा सिंप्लीफाई करके, थोड़ा इस ratio को काट पीट मचा कर देख, डबल जीरो डबल जीरो तो कट ही गए, वैसे इनकी जरूरत नहीं थी। उसके बाद चार से सबको गुणा करा लो, यहाँ पे भी इंटू चार कर लो, यहाँ पे इंटू चार करोगे तो ये कट जाएगा। उसके बाद तीन से काटो चार बार में कट गया, तीन से काटो तो ये एक बार में कट गया, चार इंटू चार कितना हो गया, सोलह हो गया, और ये तो नौ ही है, ये नौ रहना तो बिल्कुल जो इन्फॉर्मेशन थी उसके अकॉर्डिंग ये हो रहा है, मतलब इसकी जरूरत ही नहीं थी, ये तो हमने यूं ही निकाल दिया। तो अब आपको बोला है कि ए का वेतन ज्ञात करो। अब ए का वेतन निकालोगे कैसे, यहाँ पे सारी की सारी इन्फॉर्मेशन तो आपको परसेंटेज और ratio में दे रखी है, आपने देखा होगा, ये पूरा मैंने आपके सामने किया है। इतना रुपए निकालेंगे कैसे, कोई एक इन्फॉर्मेशन तो हो हमारे पास रुपए से रिलेटेड। ये सिर्फ इतना मैंने इतना क्यों किया, क्योंकि ये ratio हमको यहाँ पे इसने एक्स्ट्रा दे रखा है, तो मैं चेक कर रहा था कि क्या इन इन्फॉर्मेशन से ये ratio निकल भी रहा है या नहीं निकल रहा, ठीक है। बाकी इतना भी करने की जरूरत नहीं आपको, तो ये सवाल देखते ही कांट बी डिटरमाइन लगाना था, क्योंकि रुपीज से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन है ही नहीं, ठीक है। तो ऑप्शन डी होगा इसका करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं, यह है हमारा लास्ट सवाल है, I hope, हाँ बिल्कुल लास्ट सवाल है। लास्ट सवाल मतलब इस चैप्टर का लास्ट सवाल नहीं है, इस चैप्टर के पार्ट ए का लास्ट सवाल है। अभी पार्ट बी हम और करेंगे जिसमें सब्जेक्टिव सवाल आएंगे, वहां पर हमें ऑप्शन नहीं दे रखे होंगे, ठीक है। तो फिलहाल इस पार्ट ए का लास्ट सवाल है। और फिर से मैं आपको कह दूं, ये चैप्टर जब यहाँ से खत्म हो जाता है उसके बाद आप सेम चैप्टर इंग्लिश वाली बुक में भी जाके कर लो, अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी आप, लैंग्वेज इश्यू नहीं आएगा ज़्यादा, क्योंकि वहाँ पर मैं हिंदी में ही एक्सप्लेन कर रहा हूँ सारे सवाल की, हिंदी ट्रांसलेट भी कर देता हूँ वहीं पर तुरंत। अब यह सवाल है कि दो संख्याओं का अनुपात इतना है, प्रत्येक संख्या में पंद्रह जोड़ने पर यह अनुपात इतना हो जाता है, तो इनमें से बड़ी संख्या क्या है ये आपको ज्ञात करना है। प्रत्येक में पंद्रह जोड़ने पर यह अनुपात इतना हो जाता है, तो बड़ी संख्या कितनी है ये आपको ज्ञात करना है। देखो ऐसा सवाल भी हमने पहले कर रखा है, शायद हिंदी में ही किया है या फिर हमने इंग्लिश में मैंने आपको ये सवाल करवा रखा है। सवाल हमें कह रहा है कि दो संख्याओं का अनुपात ये है, एक से ही एक बटा दो को मैं तीन बटा दो लिख लूँ, ये वाला सिंपल फ्रैक्शन में चेंज कर दिया, तीन इंटू दो छः और दो कितना हो गया आठ बटा तीन। ये जो ratio है ना इनको सिंपल में सिंपल ratio में चेंज कर रहा हूँ, सिंपल फॉर्म में। दोनों को छः से गुणा भी कर देता हूँ साथ ही साथ, ताकि थोड़ा ratio सिंपल हो, ताकि कैलकुलेशन हमारी आसान हो। तीन इंटू तीन कितना हो गया नौ, और आठ इंटू दो कितना हो गया सोलह। तो मतलब ये जो इतना कॉम्प्लिकेटेड ratio है ना, अब इसको यूज़ लेने की जरूरत नहीं है, आप तो सिर्फ इसको यूज़ लो। आई बात समझ में? तो दो राशियों का अनुपात कितना है, नौ अनुपात सोलह है, नौ एक्स और सोलह एक्स मान लो। आपने दोनों में क्या कर लिया, पंद्रह पंद्रह जोड़ लिया, और जो नया अनुपात है वो इसके बराबर हो गया। अब आपको फिर से ये यूज़ नहीं लेना, आप इसको सिंप्लीफाई कर लो। कैसे करेंगे, तो इनको सिंपल फ्रैक्शन में चेंज करो, कितना हो गया पाँच बटा तीन और ये पाँच बटा दो, पाँच से पाँच काट लो, कितना आ गया दो बटा तीन आ गया, ठीक है। तो ये लिख लो दो बटा तीन, इसको सॉल्व कर लो, आपको x मिल जाएगा। x मिल जाएगा तो आपकी बड़ी संख्या क्या है ये आपको ज्ञात करनी है। बड़ी संख्या होगी तो वही सोलह एक्स वाली होगी, देख लो ये सोलह एक्स वाली होगी। सोलह एक्स मतलब हमारा आंसर सोलह के मल्टीपल में ही होगा, मतलब ये और ये तो हमारा आंसर है ही नहीं, या तो ये है या ये है, ठीक है। चेक कर लेते हैं क्या है।
क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो तो कितना आएगा, सत्ताईस एक्स प्लस पैंतालीस, और इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो तो थर्टी टू एक्स प्लस का थर्टी, ट्वेंटी सेवन उस तरफ भेज लोगे तो पाँच एक्स, और ये इस तरफ भेज दोगे तो कितना हो गया पंद्रह। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, तीन आ गई। एक्स की वैल्यू तीन है तो फिर सोलह एक्स की वैल्यू कितनी होगी, अड़तालीस होगी, यानी ऑप्शन सी होगा, ये भी नहीं होगा। ठीक है, ऑप्शन सी जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है? तो यहीं पे हमारे इस वीडियो को भी समाप्त करते हैं। आई होप अच्छी तरीके से सारे सवाल समझ में आ गए हैं। अब अगला पार्ट जो है वहां से हम पार्ट बी के सवालों को शुरू कर देंगे। जैसे ही पार्ट बी खत्म होता है, आप मेरे साथ साथ पार्ट बी को भी देख लेते हो पूरा, फिर आपको तुरंत इंग्लिश वाले बुक पे जाना है और पार्ट वन से शुरू करना है, पूरा चैप्टर एक एक देखना है, अगर आप चाहते हैं मेरा सिलेक्शन हो, मतलब आपका सिलेक्शन हो। ठीक है, तो फिलहाल इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you.
Please like, share, subscribe, Digital Tyari.